Hello friends, welcome back to my YouTube channel. Friends, air condition में जो compressor होता है वो blast क्यों होता है और क्या मिस्टेक रहती है टेक्नीशियन की जो वो blast हो जाता है। तो मैंने क्या किया, अपना एक्सपीरियंस इसमें शेयर किया, जिससे कि मैंने एट रीज़न लिए हैं इसमें। आपको स्टेप बाय स्टेप एक एक रीज़न अच्छे से क्लियर कर देना है, समझ में आ जाएगा, जिससे कि आपको और आपके साथ कभी भी ऐसा नहीं होगा। आप नो टेंशन होकर काम करेंगे। बस आपको क्या करना है, इस वीडियो को स्किप नहीं करना है, वीडियो को पूरा वॉच करना है, जिससे कि जो भी मैं इन्फॉर्मेशन दूँ वो आपको अच्छे से प्रॉपर तरीके से समझ आ जाए। Reason number one, compressor blast अगर होता है तो compressor के अंदर जो वाइंडिंग होती है, रूटर होता है एक, रूटर के जो अंदर वाइंडिंग होती है, अगर वाइंडिंग अंदर से शॉर्ट है, वो आप compressor उस समय रनिंग कंडीशन में और वाइंडिंग अंदर से शॉर्ट है तो वहाँ पे क्या होगा, स्पार्किंग होगी। स्पार्किंग होगी, इस कंडीशन में क्या होगा, वहाँ पे रेफ्रिजरेंट भी मौजूद होती है, ठीक है, तो वहाँ पे blast होने के चांसेस रहते हैं। तो इस कंडीशन में अगर आपका compressor रनिंग है और रनिंग कंडीशन में चल रहा है, वहाँ पे ट्रिप हो रहा है, बार बार ट्रिप हो रहा है, तो आपको इस कंडीशन में क्या है, गैस को निकाल के उसके बाद आपको compressor डायरेक्ट चेकआउट करना है कि वहाँ पे फॉल्टी तो नहीं है उसकी बेंडिंग, या फिर आपको मीटर से बेंडिंग को चेकआउट कर लेना है कि बेंडिंग में फॉल्ट तो नहीं है। इस कंडीशन में आपका अगर बेंडिंग फॉल्ट होगा तो compressor blast होने के चांसेस रहते हैं, तो आपको प्रॉपर तरीके से चेकआउट कर लेना है। रीज़न नंबर सेकंड, अगर आप आर चार सौ दस रेफ्रिजरेंट या फिर आर बत्तीस ए रेफ्रिजरेंट चार्ज कर रहे हैं, उस समय आपको क्या करना है, वैक्यूम प्रॉपर तरीके से कर लेना है, ठीक है। और एक चीज़ का ध्यान रखना, आर चार सौ दस या फिर आर बत्तीस जो रेफ्रिजरेंट है वहाँ पे आपको गैस को टॉप अप नहीं करना है। अगर लीक भी है गैस तो आपको क्या करना है, गैस को वहाँ पे रिस्टोर नहीं करना और गैस आपको सारी जो भी है निकाल देनी है। उसके बाद आपको प्रॉपर तरीके से वैक्यूम करना है, ठीक है। वैक्यूम जब आप करेंगे तो अच्छे से वैक्यूम करके उसके बाद आपको गैस को टॉप अप करना है, क्योंकि वहाँ पे क्या होता है, अगर आप गैस टॉप अप करते हैं तो उस समय कूलिंग में भी इफेक्ट होता है और उसके compressor के blast होने के चांसेस रहते हैं। तो आपको क्या करना है, अगर आर चार सौ दस है या फिर आर बत्तीस रेफ्रिजरेंट है तो वहाँ पर आप क्या करें, गैस को टॉप अप नहीं करना है, प्लस आपको गैस सारी निकाल के उसके बाद अच्छे से प्रॉपर तरीके से वैक्यूम करना है, उसके बाद आपको गैस को चार्ज करना है। अगर आर बाईस रेफ्रिजरेंट है तो वहाँ पे टॉप अप कर सकते हैं, उसमें ज़्यादा रिस्क नहीं है, तो आप उसे ईजिली कर सकते हैं टॉप अप। बट are चार सौ दस या फिर आर बत्तीस रेफ्रिजरेंट है वहाँ पे आप टॉप अप ना करें, गैस जो भी है निकाल के उसके बाद अच्छे से वैक्यूम करें, उसके बाद गैस फिलअप करें। रीज़न नंबर थ्री, जब आप गैस चार्ज करें तो उस समय चाहे आर चार सौ दस गैस हो या फिर आर बत्तीस गैस हो, तो जब आप चार्ज करेंगे उस समय क्या करेंगे, आप लिक्विड में चार्ज नहीं करेंगे। और सबसे पहले आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है, जब आप गैस चार्ज करेंगे उस समय आप जब एसी रनिंग कंडीशन में होगा तो वहाँ पे क्या है, सोलह पे टेम्परेचर रखेंगे, इससे क्या होगा, कूलिंग जल्दी पता लग जाएगी, ठीक है। तो आप जब भी गैस चार्ज करें उस पर सिक्सटीन पे टेम्परेचर रख लें, उसके बाद आप गैस चार्ज करें। और हमेशा ध्यान रखें गैस जो है आप लिक्विड में चार्ज ज़्यादा ना करें, क्योंकि थोड़ा चार्ज करें, जैसे कि आप लिक्विड में चार्ज करेंगे तो उस समय बहुत ज़्यादा गैस जाएगी, बहुत ज़्यादा गैस जाएगी तो inverter मॉडल जो compressor होते हैं उन पर क्या है, बहुत ज़्यादा मतलब जोर पड़ेगा, compressor का जो है हेड प्रेशर बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। तो आपको क्या करना है, बस जो गैस चार्ज करना है अपने वेपर में चार्ज करना है, वरना आपको एक एडवाइस मैं देता हूँ, आप जब भी गैस चार्ज करें तो पहले आप स्टैंडिंग में गैस को छोड़ें, उसके बाद आप रनिंग में करें, ठीक है। और हल्के हल्के गैस को चार्ज करें, ऐसा नहीं लिक्विड में आपने कंटिन्यू चार्ज कर रहे हैं तो इस कंडीशन में compressor blast होने के चांसेस रहते हैं। और आप वेट में ही मतलब गैस का वेट कर लें, उसके अकॉर्डिंग ही आप गैस को चार्ज करें। और सबसे बेटर तरीका है आप गैस चार्ज करें तो वेट के अकॉर्डिंग करें, इससे क्या है कोई नुकसान नहीं होता है और आप ईजिली तरीके से गैस को चार्ज कर सकते हैं। रीज़न नंबर फोर, अगर आप आउटडोर यूनिट के एलन की वॉल होते हैं, अगर वो दोनों बंद हैं तो आपको सबसे पहले चेकआउट करना है। अब काम कहीं भी आप काम करने जा रहे हैं, नई सेट है और आपको पता है कि हाँ फर्स्ट टाइम आए, तो आप सबसे पहले आपको चेकआउट करना है कि वहाँ पे एलन की वॉल दोनों ओपन है या नहीं है। अगर एलन की वॉल वहाँ पे दोनों ऑफ हैं तो आपका compressor blast होने के चांसेस रहते हैं, तो आपको सबसे पहले ये चेकआउट कर लेना चाहिए। रीज़न नंबर फाइव, अगर इंडोर यूनिट या फिर आउटडोर यूनिट में कहीं पे स्पार्किंग हो रही है, वायरिंग कहीं से आपस में शॉर्ट है, तो इस कंडीशन में भी आपका जो वहाँ पे आउटडोर यूनिट है या फिर इंडोर यूनिट है वहाँ पे blast होने के चांसेस रहते हैं। या फिर वोल्टेज बहुत ज़्यादा अप डाउन है, या फिर कहीं से जैसे वायर लूज़ है या फिर टर्मिनल जो compressor के होते हैं वहाँ पे blast हो जाता है लूजिंग की वजह से, या फिर वोल्टेज अप डाउन होते हैं तब ये दिक्कत आती है। तो एक ये रीज़न है कि आप वहाँ पे वायरिंग भी चेकआउट कर लें कि प्रॉपर तरीके से है या नहीं है। अगर वायरिंग वहाँ पे बहुत ज़्यादा मतलब बेकार हो गई तो वहाँ पे रिप्लेस कर दें आ, और ये जो प्रॉब्लम है ये नहीं होगी। तो आपको वायरिंग भी चेकआउट कर लेना, इस वजह से भी स्पार्किंग होती है, वहाँ पे blast होने के चांसेस रहते हैं। रीज़न नंबर सिक्स, अगर आउटडोर यूनिट में प्रेशर पड़ा है नाइट्रोजन का, ठीक है, अगर नाइट्रोजन प्रेशर है तो वहाँ पे आपको चेकआउट कर लेना चाहिए कि एसी चलाने से पहले आपको ये चीज़ क्लियर कर लेना चाहिए। अगर वो कस्टमर है, कस्टमर से भी आप क्लियर कर लें। तो आपको क्या करना है, इस चीज़ को कस्टमर से क्लियर कर लेना है कि वहाँ पे कोई टेक्नीशियन तो नहीं आया था, या फिर अगर ओल्ड टेक्नीशियन होते हैं तो वो डिटेक्ट कर लेते हैं कि हाँ यहाँ पे कोई ऑलरेडी पहले से काम कर चुका है। तो आपको क्या करना है, अगर वहाँ पे नाइट्रोजन प्रेशर होता है, नाइट्रोजन प्रेशर अगर उसमें होगा मौजूद और आपने सोचा कि रनिंग कंडीशन में हम चेकआउट करें तो उसका प्रेशर जो होता है बहुत ज़्यादा हार्ड होता है, वहाँ पे compressor blast होने के चांसेस रहते हैं। तो आपको सबसे पहले अगर आप कहीं भी प्रेशर फिलअप कर रहे हैं तो वहाँ पे एक स्टिकर मेंशन कर दें, आउटडोर के आउटडोर यूनिट होता है वहाँ पे आपको नोट कर देना है। कोई भी अगर टेक्नीशियन आता है तो बाई मिस्टेक अगर वहाँ पे एसी रनिंग कंडीशन में चेक करेगा तो वहाँ पे हादसा हो सकता है। तो आपको क्या करना है, अगर कभी भी आप ऐसा करें कि कहीं भी प्रेशर फिलअप करते हैं तो इससे क्या होगा, आप अगर वहाँ पे नोट कर देंगे आउटडोर यूनिट पे या फिर कस्टमर को आप बता देंगे कि यहाँ पे प्रेशर फिलअप है, तो इससे क्या होगा, किसी की मतलब जान बच बच सकती है। तो आपको क्या करना है, कभी भी आप प्रेशर अगर कहीं भी डालते हैं तो वहाँ पे एक वहाँ पे लिख जाना चाहिए कि आउटडोर यूनिट पे लिख दें या फिर इंडोर यूनिट पे लिख दें कि वहाँ पे जो है आउटडोर यूनिट पे बेटर रहता है कि वहाँ पे जो होता है टेक्नीशियन आता है वहीं पे देखता है, तो आपको वहाँ पे लिख देना चाहिए कि वहाँ पे नाइट्रोजन है। वरना आप रनिंग कंडीशन से पहले आपको चेकआउट कर लेना चाहिए गेज लगा के कि वहाँ पे अगर गैस होगी तो वो गैस का स्टैंडिंग प्रेशर बता देगा, वरना नाइट्रोजन का प्रेशर बहुत ज़्यादा हार्ड होता है वो भी बता देगा। रीज़न नंबर सेवन, अगर आप गैस रिस्टोर करते हैं, ठीक है, गैस रिस्टोर करें तो उस समय आपको ध्यान रखना है, सबसे पहले आप लिक्विड वाला वॉल बंद करते हैं, उसके बाद लिक्विड वॉल भी बोलते हैं और उसे डिस्चार्ज वाला वॉल भी बोलते हैं, तो आप वो बंद करते हैं, उसके बाद आप सक्शन वाला बंद करते हैं। तो आपको क्या करना है, 20 से 30 सेकंड के अंदर गैस रिस्टोर हो जाती है, चाहे वो आर चार सौ दस हो, आर बत्तीस हो, आर बाईस हो। तो आपको क्या करना है, बहुत जल्द से जल्द ये काम कर लेना है और जो आधा मिनट होता है, 30 सेकंड होते हैं, इससे ऊपर नहीं जाना है, वरना आपका जो compressor है blast होने के चांसेस रहते हैं, या फिर पाइप कहीं से फट जाएगी या फिर कंडेंसर भी फट सकता है। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको करना है 20 से 30 सेकंड के अंदर अंदर गैस को टॉपअप करना है और एसी को जस्ट बंद करा देना है। इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। रीज़न नंबर एट, कभी कभी क्या होता है, compressor जो होता है ऊपर से एकदम अच्छी कंडीशन में होता है, बट वो कम जैसे एसी होता है 30-35 साल पुराना या 20 साल पुराना, तो उस कंडीशन में क्या होता है, नीचे की जो बॉडी होती है compressor की वो डैमेज हो जाती है। और वहाँ पे क्या होता है, अगर आप गैस चार्ज करते हैं या फिर उसमें गैस जब चार्ज करते हैं या रनिंग कंडीशन में होता है तो उस समय क्या होता है, बॉडी बहुत ज़्यादा मतलब डैमेज हो जाती है, बॉडी गल सी जाती है नीचे से, वो आपको पता नहीं लगता, वो नीचे वाली बेस में होता है। तो इस कंडीशन में आपके compressor blast होने के चांसेस रहते हैं। तो आपको प्रॉपर तरीके से चेकआउट कर लेना चाहिए कि compressor की बॉडी एकदम ठीक है या नहीं है। मैं मैं आपको कुछ टिप एंड ट्रिक बता रहा हूँ, इसका आप हमेशा ध्यान रखें। कभी भी कहीं भी जाएं, पहले इसी अगर चेकआउट कर रहे हैं, सबसे पहले आपको टेस्टर की मदद से देख लेना है कि वहाँ पे करंट तो नहीं आ रहा है, आउटडोर यूनिट में कहीं भी वायर तो टच नहीं है। फिर आप एलन की वॉल को भी देख लें और दोनों ऑन है या नहीं, प्रेशर भी चेकआउट कर लें कि प्रेशर तो नहीं है या फिर कौन सी गैस है, वो आप गेज मीटर लगा के चेकआउट कर सकते हैं। आपको दो तीन बातें हमेशा ध्यान रखना है, कभी भी नई साइड में जा रहे हैं आपको वॉल देख लेना है, सप्लाई टेस्टर से चेकआउट कर लेना है कि कहीं बॉडी में तो नहीं आ रहा है अर्थ वर्थ, और आपको वॉल दोनों ओपन होना चाहिए। और गैस को आपको हमेशा गैस जब चार्ज करें तो आप स्टिकर पे देख लें कौन सी मेंशन है कंपनी ने, वही गैस आप फिलअप करें। और इस चीज़ का आपको ध्यान रखें, अगर वहाँ पे जो कंपनी ने गैस दी है उसी गैस को फिलअप करें, वरना इससे भी क्या होता है, अगर आपने दूसरी गैस वहाँ पे यूज कर दी तो compressor blast होने के चांसेस रहते हैं और कूलिंग में भी बहुत ज़्यादा इफेक्ट पड़ता है। तो आप ऐसी गलती ना करें, हमेशा ध्यान रखें जो गैस कंपनी ने दी है मेंशन करके वही गैस को फिलअप करें। तो फ्रेंड्स, अगर वीडियो अच्छी लगी हो वीडियो को लाइक कर दो, चैनल पे न्यू विजिट किया है चैनल को सब्सक्राइब कर दो। Thank you for watching.